नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल के बारे में बताने जा रहे हैं। अनुप्रिया पटेल का जन्म 28 अप्रैल 1981 को कानपुर, उत्तर प्रदेश में हुआ। अनुप्रिया पटेल के पिता का नाम स्वर्गीय सोनेलाल पटेल और माता का नाम कृष्णा पटेल है। अनुप्रिया पटेल ने पोस्ट ग्रेजुएट एमए मनोवैज्ञानिक और एमबीए तक की शिक्षा प्राप्त की है। अनुप्रिया पटेल उत्तर प्रदेश की राजनीति की बड़ी नेता कही जाती हैं। अनुप्रिया पटेल अपना दल पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। अपना दल पार्टी की स्थापना इनके पिता स्वर्गीय सोनेलाल पटेल ने किया था। उत्तर प्रदेश के 2012 विधानसभा चुनाव में पहली बार अनुप्रिया पटेल बनारस के रोहनिया विधानसभा से विधायक चुनकर विधानसभा पहुंची। 2014 में नरेंद्र मोदी से गठबंधन कर अनुप्रिया पटेल मिर्ज़ापुर लोकसभा से बीएसपी के प्रत्याशी समुद्र बिंद को हराकर पहली बार दिल्ली पहुंची। अनुप्रिया पटेल उत्तर प्रदेश की पटेलों की सबसे बड़ी नेता कही जाती हैं। अनुप्रिया पटेल एक लोकप्रिय नेता के रूप में भारत में नाम बना रही हैं। अनुप्रिया पटेल 5 जुलाई 2016 को भारत के केंद्र मंत्री स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय में केंद्रीय राज्यसभा बनाई गई। 2019 में एक बार फिर से अनुप्रिया पटेल मिर्ज़ापुर से चुनाव लड़ने जा रही हैं। अनुप्रिया पटेल मिर्ज़ापुर से एक बार फिर अपना ताकत दिखाना चाहती हैं। अनुप्रिया पटेल उत्तर प्रदेश की बड़ी नेता कही जाती हैं। लोकसभा 2019 में अनुप्रिया पटेल एक बार फिर भाजपा के साथ गठबंधन कर मिर्ज़ापुर से पूरी ताकत से ज़ोर शोर से चुनाव लड़ रही हैं। दोस्तों, ये रही केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।